हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ बलवी और वेलकम टू मैं चैनल हिंदी टैरो डाइक ट्रिपल टू में ठीके ना फ्रेंड्स तो कैसे हैं आप सब लोग आप सब ही बहुत अच्छे होंगे आज मैं आप लोगों के लिए टॉपिक लाई हूँ कि आपकी जो पार्टनर है जिन्होंने आपको छोड़ दिया है और अप आप लोग नो कॉंटेक्ट में हैं क्या वो आपके पास वापस आएंगे ये आपके एक्स भी हो सकते है और हो सकता है आप इन से अभी भी कॉंटेक्ट में हो बट आपके बीज में रिलेशनिप नह이 रहा है ये reading married और unmarried कोई भी देख सकता है और अगर आप separation में हैं तभी भी आप ये reading देख सकते हैं ये reading timeless reading होगी तो जब भी ये reading आप लोगों के सामने आती है आप इसे देख सकते हैं ये general reading है तो ये आप से 100% resonate करें ऐसा possible नहीं है तो आप से जितना resonate करें आप उतनी ही लीजेगा बाकी की यहीं पर जोड़ दीजेगा और दूसरों के लिए जोड़ दीजेगा and third thing is guys ये reading gender specific भी नहीं है ठीक है नो तो हो सकता है जो energies मैं यहाँ पढ़ रही हूँ वो आपकी हो और हो सकता है वो energy आपके पसंद की हो so यहाँ पर vice versa energy हो सकती है guys मैं यहाँ पर मैं यहाँ पर दो बुद्धाज रख रही हूँ first is yellow बुद्धा and second is green बुद्धा ठीक है ना तो यहाँ पर आज मैं आप लोगों के सामने ही shuffle करूंगी cards ठीक है ना आप लोगों के सामने ही cards निकालूंगी और आप लोगों को एक बुद्धा अपने intuitions को follow करके select करना है जो भी बुद्धा आपको जादा track कर रहा है उसे ही select केज़ेगा आप चाहिए तो वीडियो को pause भी करके select कर सकते हैं ठीक है ना चलिए मैं दो मिनट का आपको वेट देती हूँ और आप इसमें से select कर लीज़ेगा एक बुद्धा this one is first pile and this one is second pile yellow बुद्धा is first pile and green बुद्धा is second pile ठीक है ना friends चलिए चलिए तो start करते हैं first pile से जिन्होंने ये yellow बुद्धा start किया है चलिए मैं यहीं बस शबर कर रही हूँ आपके सामने ही ठीक है ना friends I hope आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा properly पहले में तीन कार्ट्स निकालूंगी आपके पार्टनर के माइंड में क्या thoughts चल रहे हैं आपके लेकर इस relationship को लेकर ठीक है ना friends शफल कर लिए है ठीक है ना चलिए पहले मैं आपके तीन पार्टनर के निकालती हूँ Queen of Pentacles Queen of Cups and Six of Wands ठीक है ना चलिए अब यह आपके पार्टनर की एनरजी जह हैं वो क्या सोच रहे हैं आपके बारे में इस रिष्टे के बारे में तो सबसे पहले मैं आपको साइन बता देती हूँ यहां पे हैं टॉरस वर्गों कैप्रिकॉन कैंसर Pisces and Scorpio and यहां पे हैं आपके Wands यानि की Aries Leo and Sagittarius तो क्या सोच रहे हैं आपके पार्टनर आपके बारे में इस टाइम पे काफी अच्छा सोच रहे हैं ठीक है ना फ्रेंट्स जैसे आप बहुत केरिंग हैं केरिंग नीचर के हो काफी काइंड परसन हो काफी नर्चरड परसन हो आप उनसे बहुत प्यार करते हो उनके बिना रहना आपके लिए काफी डिफिकल्ट है यह सब आपके परसन आपके बारे में जानते हैं बहुत अच्छे से जानते हैं यह यह बात भी आपके पसन आपके बारे में जानते हैं बट साथ में वो आपको थोड़ा बहुत ना arrogant समझते हैं थोड़ा proudie हो आप इस type का समझते हैं ठीक है ना बट वो आपको जीतना चाहते हैं अपने प्यार पर जीत हासिल करना चाहते हैं वो ये six of wands card जो है न विक्टरी का card है ये मुझे बताता है कि वो आपको जीतना चाहते हैं अपने प्यार को जीतना चाहते हैं इस रिष्टे को एक नई direction वी लेके जाना चाहते हैं ये मुझे विक्टरी का card बताता है ठीक है न चलिए अब हम देखते हैं कि क्या वो वापस आए to you तो चलिए हम shuffle कर रहे हैं तीन कार्थ मैं एक साथ ही निकालूंगी टीनो कार्थ अठीक है न शकल अच्छे से पापर लिकर के चलिए seven of swords, temperance, knight of swords, are they come back to you? क्या वो आएंगे आपके पास seven of swords, energies है Gemini, Libra and Aquarius की energy है यहां पर बहुत strong है, in fact यह जो energy है and Sagittarius की energy है, चीक है न तो मुझे क्या लग रहा है एक सिकेंद आपको कार्थ दिख रहे हैं न मैं इसको दर कर देती हूँ ठीक है न चलिए तो मुझे क्या लग रहा है न कि इन दोनों कार्थ को देखकर तो मुझे लग रहा है कि yes वो आएंगे आपके पास but seven of swords का card बताता है कि शायद past में या अभी आपके साथ cheat कर रहे हैं वो या उन्होंने past में आपके साथ cheat करा ठीक है न मुझे ये seven of swords के card से ये पता चल रहा है ठीक है न बट temperance और knight of swords का card जो होता है न वो मुझे बता रहा है yes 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 वो आपके पास definitely आएंगे और बहुत जल्द आएंगे ठीक है न आपके पास आएंगे लेकिन लेकिन वो आपके पास जब आएंगे तो सारी situation को clear करेंगे अब ये जो cheat वाली है न ये हो सकता है कि वो आपने cheating करी हो या फिर उन्होंने आपके साथ cheating करी हो ठीक है बट वो उसका clarification आपके सामने जरूर रखेंगे और बहुत जल्दी रखेंगे ठीक है न और इस temperance के card से मुझे ये पता चलता है कि वो अपना equal given take वाली condition आ गई है वो अब आपके रिष्टे में balance जाते हैं इस relationship में balance जाते हैं ठीक है न तो अब आपके रिष्टे में balance आएगा वो इसी क्या clarification देंगे अगर उन्होंने कुछ cheat करा है तो उसको clarify करेंगे कि उन्होंने ऐसा क्यों करा past में ठीक है न ऐसा मुझे इस cards में दिख रहा है बट वो आएंगे definitely आएंगे आपके पास इन cards से तो मुझे इन दोनों cards से तो मुझे यही दिख रहा है और in fact यह victory का card भी है जो मुझे बताता है कि वो आपको जीतना चाहते हैं इस relationship को जीतना चाहते हैं क्योंकि वो आपको जानते हैं कि आप उनसे प्यार करते हैं आप बहुत ज्यादा nurtured nature के भी हैं वो ऐसा आपके लिए in fact सोच भी बहुत positive भी रहे हैं इस रिष्टे को लेकर भी वो बहुत positive सोच रहे हैं ठीक है अब हम देखते हैं कि वो आ रहे हैं तो वो कब तक आएंगे अब हम यह जानना है कि वो आ रहे हैं अकर yes वो आ रहे हैं तो वो कब तक आएंगे when would they come back ठीक है ना चलिए मैं शफल कर रही हूं कार्ण कार्ण की निकालोंगी यहां पर आपके सामने एट ओफॉंस पेज ओफ पैंटिकल्स एंड फोर ओफ वांस वेरी नाइस चलिए तो पहले मैं अनर्जी बता देती हूं जोड़े एक साइन बता देती हूं आप लोगों को तो यहां पर है एरिस लियो एंड suggests अश्राइ और मुझे क्यार लग रहा है कि बहुत जल्द आपका और उनके अनका कमुद्केशन होने बाला है और कोई मुमेंट होने वाला है एक सफ्नन कमूद्क ख़बोच और बहुत जल्दी होने बाला है यहां पर नाइट औफ सोर्स हाया हैं यहां पर भी एट ऐट ओ वांस आया है दोनों ही बहुत चल्दी कुछ होने वाला है आप लोगों का कम्मिकेशन होने वाला है इसको बताता है और definitely होने वाला है आपकी साइड से या उनकी साइड से मतलब कुछ तो होने वाला है आगे पड़ते हैं पेज ओफ पैंटिकल्स का जो कार्ड है तो मुझे बताता है कि आपके पार्टनर और आपके बीच में एज डिफरेंसेस तो है और यहां पे कोई एक बंदा जो है वो कोई इमिच्चार है थोड़ा या इमिच्चारली बिहेव करता है थोड़ा ठीक है न एज डिफरेंसेस त चाहते हैं ठीक है नवर पार्ण le opens काण्ड मुझे बताता है marriage commitment थीक है न तो यह यह बताता है मुझे stability और they want a home with you a stability would you वह आपके साथ इक घर बसाना चाहते है stability चाहते हैं वो मुझे इस card से दिख रहा है अब आता है हमारा question when would they come back तो मैं अगर आपको बताओं तो यहां पर मुझे मोटा मोटा लग रहा है minimum अगर मैं बताओं तो यहां पर मुझे 4 weeks, 8 weeks, 9 weeks, 4 months लग रहा है minimum अगर मैं बताती हूँ तो आपके पास और maximum बताती हूँ तो guys, यहां पर मुझे लगता है 8 to 9 months लगता है मुझे यहां पर ठीक है ना, यह मुझे यहां पर अभी लग रहा है आपका, आपके, but good thing is कि आपके pattern आपके पास 100% आएंगे चलिए, अब मैं देख लेती हूँ साही बाबा के guidance में से तीन cards आपके सामने में निकालने जा रही हूँ आपको मेरी reading रेजोनेट करती है, आपको मेरी reading पसंद आती है तो प्लीज मेरे channel को like कीजिए, share कीजिए and subscribe कीजिए चीक है ना? चलिए तो बाबा का message है आपके लिए आत्मा का सफर मैं mark पत जरूर बताऊंगा लेकिन आपको अकेले रास्ता तै करना होगा तो यहाँ पर बाबा आपसे कह रहे हैं कि मैं आपको एक mark बताऊंगा की आपको कैसे चलना है, किस mark से चलना है लेकिन आपको उस mark पे उस रास्ते पर खुद ही चलना होगा ठीक हैं अपने goal को आपको खुद ही प्राप्त करना होगा आप यह किसी भी चीज को लेकर ले सकते हैं, अपने character को लेकर ले सकते हैं, अपनी relationship को लेकर ले सकते हैं जैसे आपको resonate करें उसके हिसाब से आप यह लीजिएगा दूसरा बाबा आपको बोल रहे हैं कि आप अकेले नहीं हैं मैं सदा आपके साथ हूँ हर इस्तिती में साथ हूँ आपके ठीक है ना तो बाबा कह रहे हैं कि आप अकेले नहीं हैं परेशान मत हो ये मैं आपके साथ हूँ मतलब मेरा presence आप बिल्कुल देखिए कि मैं आपके साथ हूँ, मेरा presence को feel कीजिए तीसरा भाबा बता रहे हैं, ध्यान, ध्यान कीजिए, जब कीजिए और प्राथना कीजिए देखिए ये बात तो बिल्कुल मैं आपको बताना चाहती हूँ क्योंकि प्राथना इसी बहुत कुछ होता है, बहुत effect होता है, आपका bad luck जो होता है वो सही हो जाता है, प्राथना करने से आपकी life में जो struggle चल रहा होता है वो कम हो जाता है, तो प्राथना करते रहना चाहिए, ठीक है, अब मैं आपको आपके पसंद के messages बताऊंगी, मैं लुथने का दूँगा थे ओ लुकिना चलिए, त्याले में शैपल कर लेती हूं आपके सामने ही, मैं शैपल कर रहे हूं आपके काड़, थे कहाँ है, नियुक आपके सामने ही नियुकित आपकर है वे कृत रावाग्त, की इसीदे उराए जाशने शफल चले मैं कार्ट के हैं हूं कार्थ आपके पातनर के क्या कहना चाहते हैं आपके पातनर I want to hug you be too वह आपसे कहना चाह रह रहे कि वह आपको hug करना चाहते हैं I can't sleep at night I think of you वह लग्तन को सो नहीं पा रहे हैं वह हमेशना आपके बारे में सुच्छते रहते हैं ठीक है न, you are so special, तो आप उनके लिए बहुत ज़्यादा special है, वो तो मुझे यहाँ पे दिखी रहा है, कि वो आपको बहुत ज़्यादा, आपकी care करने को miss कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपको miss कर रहे हैं, you come in my dreams, आप उनके सपनों में आते हैं, will you have my kid, ठीके वो stability चाहते हैं, आपके साथ marriage करना चाहते हैं, आपके साथ home चाहते हैं, और यहाँ पे भी यही card आया, will you have my kid, seven cards आते हैं, I am terribly sorry and I wish that one day you can forgive me, तो वो आपसे मावी मांग रहे हैं, यहाँ पे मुझे इस card से तो यही लग जाए कि कही ना कहीं past में उन्होंने आपके साथ कुछ cheat किया है, यह जो seven of swords का जो card आता है, तो हो सकता है, वो उसी के लिए sorry मांग रहे हैं आपसे, you are a thousand miles away but no one else is closer to my heart than you are, तो वो आपसे कह रहे हैं कि आप मुझे से भले ही कितने ही दूर क्यों ना हो, बट कोई भी आप जतना मेरे heart के close नहीं है, चीक है ना guys, तो यह आई है आपकी reading, I hope आपको मेरी reading पसंद आई होगी, अगर आपको मेरी reading पसंद आती है, तो please मेरे channel को like कीजे, share कीजे and subscribe कीजे, ताकि मैं और अच्छे अच्छे वीडियो और अच्छे topics आपके सामने लाती रहूँ, आपको guide करती रहूँ, तो इसी के साथ बने रहे है, हिंदी टेरो डाइक त Hello guys, so generally ये second pile, ये green pile, ग्रीन बुद्धा चूस किया है, चलिए अब उनकी reading देखते है, सबसे पहले हम निकालते हैं कि आपके partner आपके बारे में क्या सोच रही है, ठीक है ना, क्या उनकी माईन में चल रहा है, आपको लेकर, इस रिष्टे को लेकर वो क्या सोच रहे है, चल मैं यहाँ पर, चलिए, seven of pentacles, seven of souls, and queen of pentacles, तो यहाँ पर है, टॉरस उपर, गोईन, कैप्रिकॉर्ण, and जेमिना, लिब्रा, एक्वेरियस, यहाँ पर यहाँ आई है, मुझे अनर्जी, तो आपके person आपके बारे में क्या सोच रहे है, यहाँ पर आपके partner की काफी conflicted energy चल रही है, ठीक है न, एक side तो वो आपको career oriented person समझ रहे है, काफी kind, hurted, समझ रहे है, nurtured person की थरा देखते हैं, आपके साथ stability भी देख रहे हैं, but on the other side, मुझे लग रहे है कि उन्हें trust issue भी है, ठीक है न, उनको ऐसा लग रहे है कि आपने उनको cheat किया है, आपकी life में कोई और है, आप कभी arrogant हो जाते हो, कभी proudie हो जाते हो, उन्हें ऐसा ऐसा लगता है, ठीक है न, और उन्हें ऐसा भी लगता है कि आप उन्हें कम importance दे रहे हैं, आप सिर्फ money earn करने में ही लगे रहते हैं, ठीक है न, उनकी तरफ आप त्यान नहीं देते हैं, या आपकी life में कोई और है, जिस वज़ा से आप उन्हें cheat कर रहे हैं, उन्हें ऐसा feel हो रहा है, ठीक है न, और एक साइड उन्हें trust issue भी लग रहा है, उन्हें लग रहा है कि आप cheat कर रहे हैं, उनके mind में ऐसा चल रहा है, बद काफी conflicted energy दिख रही है मुझे आपके person की, ठीक है न, ऐसा दिख रहा है, चलिए फिर हम देखते हैं कि क्या वो आपके पास आएंगे, चलिए, are they come back to you, इसके लिए भी हम तीन कार्च निकालेंगे, पास प्रिए, बहा है, पास आपके कि आपिए, बशेन व क्वापने लिए, टीन कार्च बात रहा है, अगें चलिए तो यहां पर है एनर्जीज है यहां पर Cancer, Pisces, Scorpio, Gemini, Libra and Aquarius हो सकता है यहां पर ठीक है ना तो I think guys आपको दिख रहे होंगे ना Cards, चलिए तो यहां पर है मुझे लग रहा है ना उनको कही न कही फील हो रहा है Trust Issue की वजह से उनको कही न कही यह फील हो रहा है कि सब कुछ खतम हो गया है आपने उन्हें हर्ट किया है और उन्हें छोड़ दिया है ठीक है ना उनको ऐसी Ceiling आ रही है यहां पर इस card को देखकर मुझे ऐसा लग रहा है बट गाइस इन दोनों cards को देखकर मुझे लगता है जो यह मुझे यह बताते हैं कि यस वो आपके पास आएंगे जोंट वरी ठीक है ना बट मुझे साथ ही यह लग रहा है कि वो आपसे कोई clarification चाहते हैं ने भी आप तोनों के पीछ में जो यह trust issue चल रहा है ना उससे लेकर चाहते हैं और यह जो वो आएंगे ना आपके पास वो बहुत जल्दी आने वाले हैं यह night of source मुझे speed बताता है कि वो बहुत जल्दी आपके पास आने वाले हैं उनके दिल में आपके लिए feelings हैं emotions अभी भी हैं और वो उसी को offer करने के लिए आपके पास आएंगे लेकिन वो आपके साथ clarification भी लेंगे या देंगे ठीक है ना वो आपको जैसे resonate करे या बोलीजे अकर उन्हें आपसे trust issue है या आपको उनसे trust issue है तो उस हिसाब से आपको यह पर लेना होगा ठीक है ना क्योंकि यहां पर trust issue तो मुझे बिल्कुल देखाई दे रहा है और जिस वजह से उन्हें कहीं ना कहीं लग रहा है कि इस रिष्टे में अब कुछ नहीं बचा है यह नहीं होगा और शायद वो इसी का clarification आपको देने पहले वो यह चाहेंगे कि व यहले अब देखते हैं कि वो आपके पास आएंगी चाहें वो clarification के रहे हैं वो कब तक आपके पास आएंगी चाहि Officer ना गाइस चल देखते है वैं से चलिए देखते हैं, when would they come back to you, कब आपके पास आएंगे, चलिए, when would they come back to you, कब आएंगे, वेरी फास, मूमेंट का कार्डिका आता है, कैंसर, थ्री ओफ पैंटिकल्स, थौरस वर्गों, कैपिकॉर्ण, और इस वर्गों, वेरी नाइस, new beginning चाहते हैं, आपके साथ, तो मुझे क्या लग रहा है, कि वो कही ना कही वर्ग कर रहे हैं, they are working on it, मतलब वो इस चीज पर वर ही हो जाएं वापस से, वो इस चीज के लिए work कर रहे हैं, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है, कही ना कही वो team work कर रहे हैं, कैसे मैं तुम्हारे सामने, मतलब आपके सामने express करूं, क्या बोलूं, कहां से start करूं, उस चीज पर काफी work कर रहे हैं, ठीक है ना, वो new beginning चाहते है काफी passion है उनमें new beginning करने के लिए, पर पहले वो आपसे clarification लेंगे, ठीक है ना, सब चीजों का, यह हो सकता है, आप उनसे clarification ले, सब चीजों का, and chariot का card मुझे बताता है, they want to come back quickly, ठीक है ना, बहुत जल्दी आना चाहते हैं, very soon और काफी, कुछ clear करना चाहते हैं आपके पास तो वो आपके पास तो guys आने वाले हैं, ठीक है वो चाहे कैसे भी किसी भी reasons है, लेकिन at least आएंगे तो बैठे तो नहीं रहेंगे ना, चुछ आप, चलिए अब देखते है, time duration क्या है, ठीक है ना, तो minimum तो मुझे guys, यहाँ पे लगता है, one week भी हो सकता है, क्योंकि movement दिख मुझे speed भी दिख रही है, तो one week, one month, three weeks भी हो सकता है, three months भी हो सकता है, minimum मुझे आपका यही दिखाई देता है, and maximum मेरे को दिखाई देता है, seven months, seven months लग सकते हैं, ठीक है ना, maximum मुझे seven months ही लग लाए, इस card से, ठीक है ना, चलिए guys, तो अब हम देखते हैं, साही बाब आइडेल्स देना चाहते हैं, तीन कार्ट से निकालेंगे, ठीक है चलिए, रोहानी गुट समू, जरुरत मंदों की सहयता कीजे, एंड पीरः, तो बैबा आपसे कहना चाहते हैं, कि रोहानी समू से कोई व्यक्ति, अगर आपकी कि मदद करने की कोशिश करे हैं तो सविकार किजिए आपके परसन भी कही Mate कहीं मैं बता रही दिन आपको टीम वर्क कर रहे हैं और वाबबी आपसे यहीं कह रहSo yum वर्क आप कर रहे हूं मिलने के तो अगर आप दूसरों को देंगे तो आपको उससे दो गुना मिलेगा ठीक है ना तो बाबा भी ही कह रहे हैं कि आप दूसरों की मदद कीजे यहां पर जरूरत मंदों का मतलब यह नहीं है कि सर्फ आप पैसे से ही उनकी हेल्प करें आप किसी भी तरह से हेल्प कर सकते हैं इवन आप एक स्माइल देखर भी आप उनकी हेल्प कर सकते हैं तो यहां पर बाबा का मतलब है कि आप किसी भी तरह से दूसरी की क्यों कि आँशा बंदा सैड है और आप उसको अगर एक छोटी से स्माइल दे देंगे ना तो उसके फेस पे छोटी सी स्माइल ही आजएगी जोटी सी भी नहीं बलकि बड़ी सी ही आएगी बड़ मैं आप कुछ स्टल पूल रही हूँ आप दूसरों की कुछ स्मायल भी देंगे ना तो आप समझ लेज़े आपने उसे खुशी दिये तो यही है कि सेवा और परोगकार यही आत्मोधार का निश्चित मार्ग है तीसरा बताया है बाबा ने गाइड कहा है कि पीरा से गुजरकर ही महानतम आत्मा अधिक उनत होती है तो जो आपको यह पीरा मिल रही है न वो आपके अच्छे के लिए ही हो रहे हैं कि अधिक उन्मा आतम्मा अधिक उन्मा उती है चली अब आपके पर्सन के मैसेजस देखते हैं वह आपके क्या कहना चाहते हैं आप रहे हैं अरे वा वाव वेरी नाइस I love you, प्यार करते हैं वो आपसे, very nice, और क्या चाहिए, पहला ही message उन्हों नहीं बता दिया आपसे, तब ही तो हो इतना team work पर के इतना clarification लेके आना चाहते है, I so want to call you, वो आपको call करना चाहते है, ठीके न, चली अच्छा है, call करेंगे, बात करेंगे, तब ही तो clarification होगा, ऐसे क कैसे हो जाएगा, करना चाहते है, very nice, चली है, फिर दो कार्च और आते, I forgive you, उन्होंने आपको माफ कर दिया, I will come back, वो वापस आएंगे, don't cry my john, we will meet again, very nice, तो हो कह रही है, कि हम फिर से मिलेंगे, और हमी रीडिंग में भी पता चल रहा है, वो अपने आप भी यही बात कह करना चाह रहे है, I know I messed up, ठीक है न, सही कह रहे है, क्योंनों नहीं तो messed up कर दिया है, यह सब trust issues उठा कर, ठीक है न, एक कार रो निकालती हूं, मैं अपके लिए, और इसी के साथ के मैं रीडिंग को पूरा करूंगी, और अगर आपको मेरी रीडिंग पसंद आती है, तो प आपको पुना soulmate मानते है, कहीं नहीं जाने वाले है, थोड़ा बहुत ड्रामा वगेरा होने वाला है, उनकी साइट से, उसको जहल जाए और वापस से आप लोग मिल जाए, यही मैं आपके लिए प्रे करती हूं, मेरे चैनल को लाइक कीचे, शेयर कीचे और कीचे और कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बोलिये, ठीक है ना, थैंक यू, बागाई